हाय गाइस, मैं हूँ प्रीति और आज आप ये बहुत ही अमेजिंग टेक्निक, इसे हवाईयन हीलिंग टेक्निक कहा जाता है। और ये जो टेक्निक है वो कुछ इस तरह से कहती है कि अगर आपके बाहर की दुनिया में कुछ प्रॉब्लम है तो उसकी वजह है कि आपके अंदर कहीं ना कहीं कुछ प्रॉब्लम है। अ, जैसे कि अगर बाहर कहीं पर भूकंप आया है तो उसकी वजह कहीं ना कहीं आप भी है। आप कहेंगे अरे मैंने तो कुछ नहीं किया, मैंने तो ऐसा सोचा भी नहीं था। सी, ये कुछ इस तरह से काम करता है कि इंसान की जो एनर्जीज़ होती है, इंसान की जो ऊर्जा होती है, वो बाहर हम जिस जैसा हम अंदर महसूस करते हैं उसी तरह की ऊर्जा हम बाहर भी भेजते हैं और वो कहीं ना कहीं दुनिया पर भी इफ़ेक्ट करता है। और इसीलिए अगर आपकी बाहर की दुनिया में ऐसा कुछ हो रहा है कि जिससे जो शायद पॉजिटिव नहीं है, तो आप उसे अपने आप को हील करके उस बाहर का जो डिस्कॉर्ड है, बाहर का जो डिस्टर्बेंस है, उसे आप ठीक कर पाएंगे। और वो कुछ इतना पावरफुली काम करता है कि हवाई में, you know हवाई एक जगह का नाम है, तो हवाई में एक डॉक्टर थे, उनके पास क्लिनिकली कुछ ऐसे केसेस थे कि जिनके मतलब वो साइकोलॉजिकली इतनी बुरी तरह से बीमार थे कि उनके पास जाया भी नहीं जा सकता था। जब वो जो पेशेंट्स होते थे उनको हमेशा बेड़ियों में बांध कर रखा जाता था ताकि वो दूसरों के ऊपर अटैक ना करें। और ये डॉक्टर को इन ऐसे पेशेंट्स को डील करने के लिए बताया गया, ऐसे पेशेंट्स को ठीक करने के लिए कहा गया। और ये जो डॉक्टर है उन्होंने वो जो पेशेंट्स थे उनके पास जाए बिना वो सारे पेशेंट्स को उन्होंने ठीक किया। किस तरह से? Ho Opono Pono मेथड से, जिस मेथड की मैंने आपसे बात की, राइट। तो हम ये वीडियो में देखने वाले हैं किस तरह से Ho Opono Pono मेथड आप कर सकते हैं। पूरी तरह से आपको समझाया जाएगा डिटेल्स में, कुछ ना कुछ बेसिक चीज़ें जानना ज़रूरी है। मैं आपको Ho Opono Pono सीक्वेंस सिखाऊं उससे पहले, राइट। बेसिक चीज़ें अगर पावरफुल हो गई, अगर बेस आपका स्ट्रॉन्ग हो गया तो उसके ऊपर आप इमारत जितनी भी स्ट्रॉन्ग बना लो वो अच्छी तरह से काम करेगी, राइट। सो बेसिक और एडवांस्ड सब कुछ हम जानेंगे Ho Opono Pono के बारे में। तो कोशिश कीजिए आप इस पूरे के पूरे वीडियो को देखें शुरुआत से लेकर अंत तक, ताकि आप इस पूरे वीडियो को अच्छे से समझ पाए और इस टेक्निक को पावरफुली अपनी ज़िंदगी में यूज़ कर पाए। Okay, stay tuned.
मेरी चैनल से सब्सक्राइब्ड रहें, सब्सक्राइब बटन क्लिक करके और बेल आइकन को क्लिक कीजिए। उसके बाद जो ऑप्शन आपको मिलता है उसमें से ऑल नोटिफिकेशंस सिलेक्ट कीजिए ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल पाए।
तो Ho Opono Pono किस तरह से आपकी मदद करता है, किस तरह से आपको, मतलब ये किस तरह से काम करता है, राइट? आपका सवाल होगा, बिकॉज जैसे मैंने आपसे कहा कि बाहर कहीं पर आप यहाँ पर हैं, लेकिन अगर देश के दूसरे कोने में, देश के कोने में या फिर कोई दूसरी कंट्री में, कोई दूसरे कॉन्टिनेंट पर अगर भूकंप आया है, अगर कहीं ना कहीं सुनामी आया है, तो आप उसकी वजह है, तो आपको शायद बुरा लग सकता है या फिर आप शायद ज़्यादा क्यूरियस हो सकते हैं कि अरे अरे ये कैसे हो गया। लेकिन अ, हर एक इंसान के अंदर you know कहीं ना कहीं नेगेटिविटी होती है, और नॉट एग्जैक्टली कि आपकी होती है, आपकी लाइफ पूरी तरह से पॉजिटिव और साफ भी हो सकती है, लेकिन शायद बाहर की दुनिया में कहीं ना कहीं कुछ नेगेटिव देखकर शायद आपके माइंड में नेगेटिविटी आती होगी कि अरे यार ऐसा क्यों हो गया, राइट? तो बाहर कहीं पर कुछ नेगेटिव देखकर भी आप कुछ ना कुछ नेगेटिव महसूस कर सकते हैं, और दैट इज़ द रीज़न कि कहीं ना कहीं आपके अंदर भी थोड़ी बहुत नेगेटिविटी है। नॉट इन द केस कि आपके अंदर आप बुरे हैं या ऐसा कुछ भी, लेकिन आपको पता है कि दुनिया में कितनी ज़्यादा नेगेटिविटी हो रही है, राइट? कितने ज़्यादा नेगेटिव एक्सपीरियंसेस हो रहे हैं, कितने ज़्यादा नेगेटिव चीज़ें हो रही है लोगों के साथ, जानवरों के साथ, देशों के साथ, राइट? और वो सब कहीं ना कहीं हर एक इंसान इस धरती पर जो है वो ज़िम्मेदार है उस डिस्कॉर्ड का, वो ज़िम्मेदार है उस प्रॉब्लम्स का, राइट? और अगर वो जो एनर्जी डिस्टर्बेंस है जो हर एक इंसान के अंदर है, अगर उसे किसी ना किसी तरह से बैलेंस किया जाए तो सारे प्रॉब्लम्स धीरे-धीरे करके कम हो सकते हैं और उस हद तक कि बहुत ज़्यादा शांति और सुकून पूरे प्लानट पर छा जा सकता है, राइट? आप कहेंगे अरे लेकिन ये काम कैसे करता है? सी, आपको फिज़िक्स का लॉ पता है कि एनर्जी जो भी होती है वो हमेशा फ्लोइंग, मतलब हमेशा बहती रहनी चाहिए, राइट? लेकिन एनर्जी अगर नेगेटिव हो तो you know वो बहेगी नहीं, क्योंकि वो नेगेटिव है। और एक सच्चाई ये भी है कि नेगेटिव एनर्जी जैसा इस दुनिया में कुछ नहीं होता। मतलब इस पूरी सृष्टि में, इस पूरी कायनात में सिर्फ गॉड की एनर्जी है, लेकिन हमारी धरती की जो माया है वो हमें कुछ उस तरह से एक्सपीरियंसेस करवाती है कि लाइफ में अच्छा भी है और बुरा भी है, राइट? पॉजिटिव भी है और नेगेटिव भी है, और उसकी वजह से नेगेटिव एक्सपीरियंसेस कहीं ना कहीं इंसान करते हैं। और जब नेगेटिव एक्सपीरियंस करते हैं तब आप कुछ उस तरह से फंक्शन करते हैं, आपकी एनर्जीज उस, उस तरह से फंक्शन करती है कि आप वो एनर्जी को ब्लॉक कर देंगे, आप उस डायरेक्शन से एनर्जी को ब्लॉक कर देंगे, बिकॉज नेगेटिव एनर्जी जैसा तो कुछ नहीं है, राइट? तो एनर्जी ब्लॉक हो जाएगी। इसी वजह से आपको पता है कि जब कोई भी नेगेटिव इमोशन होता है, कोई भी नेगेटिव थॉट आता है, तो वो आपके दिमाग में अटक जाता है, राइट? आपको पता है कि वो जाता ही नहीं। आपको शायद कुछ नेगेटिव एक्सपीरियंस में भी हो सकता है दस साल पहले हुआ था, लेकिन आज भी जैसे आपने अभी-अभी उसे एक्सपीरियंस किया है, उस हद तक, उतनी इंटेंसिटी से आप उस एक्सपीरियंस को अच्छी तरह से बिल्कुल लाइव देख सकते हो मन की आंखों में।
वो सब कैसे? बिकॉज़ एनर्जी, जो नेगेटिव एनर्जी है वो स्टक हो गई है, कहीं ना कहीं वो अटक गई है आपकी एनर्जी सिस्टम में। और इसी वजह से you know कहीं ना कहीं हम कहते हैं ना, पानी जो बहता है वही पीने लायक होता है, वही आपकी सेहत के लिए अच्छा होता है। जो पड़ा रहता है वो विष के बराबर हो जाता है। तो same thing, same thing applies to energies. Energy जो होती है अगर वो एक ही जगह पर पड़ी रहती है ज़्यादा समय के लिए तो वो भी विषैली हो सकती है, राइट right? और इसीलिए आपको जब भी मैं, मैंने जैसे कहा कि सी जितनी ज़्यादा एनर्जीज आपके अंदर ब्लॉक्ड होगी उतना ज़्यादा आपको वो जो नेगेटिव एक्सपीरियंसेस है जो बाहर की दुनिया में दिखते हैं वो उतने ज़्यादा नज़ करीबी से आपको दिखाई देंगे। अगर कोई इंसान बिल्कुल साफ मन का है, बहुत ही क्लियर है, तो उसको शायद देश के किसी कोने में कोई प्रॉब्लम दिखेगा। लेकिन अगर किसी इंसान के अंदर बहुत ज़्यादा नेगेटिव एनर्जी, बहुत ज़्यादा नेगेटिव ब्लॉकेजेस है तो उसको उसके आसपास बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स दिखेंगे। शायद उसके फैमिली में प्रॉब्लम्स होंगे, उनके वर्क लाइफ में प्रॉब्लम्स होंगे, उनके कहीं ना कहीं किसी ना किसी एरिया में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स होते रहेंगे। दैट इज़ जस्ट शोज़ कि कितने ज़्यादा नेगेटिव एनर्जी के ब्लॉकेजेस हैं आपके अंदर। और बेस्ट पार्ट, आप इसे Ho Opono Pono करके आप सॉल्व कर सकते हैं। Ho Opono Pono करना कैसे है, you know ये एक सीक्वेंस है जिसे आपको you know step by step follow करना है। और जब आप इसे फॉलो करेंगे तो आप आसानी से किसी भी तरह के नेगेटिव एनर्जी के ब्लॉकेज को रिलीज़ कर सकते हैं, उससे छुटकारा पा सकते हैं। प्रोसेस क्या है? I am sorry. आप कहेंगे सॉरी, मैं क्यों सॉरी कहूँ? सी अभी let's say for an example, आपके बॉस आपको बहुत ज़्यादा परेशान करते हैं, राइट? आपको बहुत ज़्यादा बात बात पर आपको टोकते रहते हैं, बात बात पर आपकी बुराई करते हैं। उनको लगता है कि आप परफेक्ट नहीं हैं, आप अच्छे से काम नहीं करते और आपको बातें सुनाते हैं या फिर डांटते रहते हैं। लेट्स से ये एक एग्जाम्पल के तौर पर ले लेते हैं। I don't know आपके लाइफ में सच में प्रॉब्लम क्या है, राइट? लेकिन एक एग्जाम्पल के तौर पर हम ये एग्जाम्पल लेते हैं। तो अब आपको उनके लिए Ho Opono Pono करना है। अब आपको उनके पास जाकर नहीं करना है, ओके सर मुझे हो ओपोनो पर करना है, चलिए आ जाइए मेरे सामने। You don't have to do that. इसे आप अपनी मन की आंखों में कर सकते हैं जब भी आप फ्री होते हैं तब। इसके लिए कोई मेडिटेशन की अवस्था में उतरना ज़रूरी नहीं है, इसके लिए कोई स्पेशली टाइम निकालना ज़रूरी नहीं है। मान लीजिए सपोज़ अभी आपको कुछ नेगेटिव एक्सपीरियंस हुआ, दो मिनट आंख बंद कीजिए, Ho Opono Pono कीजिए, हो गया आपका एनर्जी हीलिंग, राइट? ये कोई इतना जल्दी असर करता है। अब आपके बॉस वाला एग्जाम्पल, बॉस परेशान करते हैं वगैरह, मन की आंखों में आंखें बंद कीजिए, मन की आंखों में बॉस को देखना है और उनसे कहिए I am sorry. सी कई बार लोगों को ऐसा लगता है कि भाई मैं क्यों सॉरी कहूँ, मैंने तो उसका कुछ नहीं बिगाड़ा है, वही हर बार मेरे पास आ, मेरे लिए प्रॉब्लम्स क्रिएट करते रहते हैं, मैं कभी सॉरी नहीं कहूँगा, राइट राइट या मैं कभी सॉरी नहीं कहूँगी। लेकिन सी यहाँ पर आपको उनके पास जाकर सॉरी नहीं कहना है, मन में तो आप कह सकते हैं, राइट। उस इंसान को सॉरी कहिए बिकॉज शायद आपने इस जन्म में उनका कुछ नहीं बिगाड़ा है, पिछले जन्म में कहीं ना कहीं कुछ बिगाड़ा हो सकता है जिसकी वजह से इस जन्म में उनके अंदर ये बदले वाली भावना बार बार आते रहती है आपको देखकर। तो वो आपको ध्यान में रखना है। आंख बंद करके उनको सॉरी कहिए। जो भी मैंने, मतलब आप इनडायरेक्टली उनसे कहना चाहते हैं कि आपने जो भी किया उसके लिए वो आपको माफ़ करे। उसके बाद दूसरा सेंटेंस हो गया, दूसरा शब्द हो गया प्लीज़ फॉरगिव मी, माफ़ी मांगिए उनसे, राइट। मैंने जो भी, अब you know माफ़ी मतलब इस चीज़ के लिए माफ़ी, उस चीज़ के लिए माफ़ी, नॉट एग्जैक्टली दैट वे. अब ये बहुत ही छोटा सा you know simple sequence है जो आप इजीली कर सकते हैं। वो आपको किस चीज़ के लिए माफ़ी आप मांग रहे हैं वो धीरे धीरे आपको पता चलेगा या फिर वो अपने आप फिगर आउट हो जाएगा। प्लीज़ फॉरगिव मी, मुझे माफ़ कीजिए अगर मेरी वर्तमान काल में या फिर भूतकाल में कहीं ना कहीं कोई प्रॉब्लम की वजह से मैंने आपको परेशान किया हो सकता है, जाने या अनजाने, उसके लिए मुझे माफ़ कीजिए, प्लीज़ फॉरगिव मी। फिर मान लो कि उन्होंने आपको माफ़ कर दिया, आप कहेंगे अरे अरे वो कभी माफ़ नहीं करेंगे। सी रियल लाइफ में अगर आप जाते हैं और सॉरी बोलते हैं that can be a different story, लेकिन यहाँ पर आपको मान लेना है, मन की आंखों से आप कुछ भी देख सकते हैं, राइट। मन की आंखों से आप आ, कुछ भी मान सकते हैं कि हाँ इन्होंने माफ़ी ले भी ली, एक्सेप्ट कर भी ली। और मन की आंखों से मान लीजिए कि आपने, इन्होंने आपको माफ़ कर दिया और कहिए थैंक यू, आपकी माफ़ी इन्होंने एक्सेप्ट कर ली, आपने माफ़ी मांगी और इन्होंने स्वीकार ली, दैट इज़ कि वो आपका रिस्पेक्ट करते हैं, राइट। तो इसीलिए उनको थैंक यू कहिए और कहिए आई लव यू. आप कहेंगे अरे आई लव यू क्यों कहूँ? See I love you is in a way कि हमें पता है हर एक इंसान के अंदर आत्मा होती है और वो आत्मा गॉड के, गॉड का जो सोल होता है, अध्यात्म हम कहते हैं ना कि गॉड की जो आत्मा होती है उसका एक अंश हमारे अंदर होता है और इसीलिए हम कहते हैं कि अध्यात्म, अध्य आत्मा, आधी आत्मा का आधा पार्ट उसमें गॉड का होता है। सो या तो आपके अंदर गॉड का फ्रैगमेंट होता है और इसीलिए आपको पता है कि जो आत्मा आपके अंदर है उसी तरह की डिवाइन सोल सामने वाले इंसान के अंदर भी है और आपके बॉस के अंदर भी है। तो अगर आपको पता है कि उनमें भी डिवाइन है, आपके अंदर भी डिवाइन है, तो ज़रूर आपके अंदर बहुत ज़्यादा प्रेम की भावना जागेगी बिकॉज़ आपने उनके अंदर के डिवाइन को अब पहचान लिया है और इसीलिए आप उन्हें कहते हैं आई लव यू. माइंड में कहिए ताकि कुछ ज़्यादा लंबा ना हो जाए, प्रॉब्लम कुछ और ज़्यादा ना हो जाए, राइट। बिकॉज कई बार लोग उसे मिसअंडरस्टैंड भी कर लेते हैं। ओके, सो पूरा सीक्वेंस क्या हो गया? I am sorry, please forgive me, Thank you, I love you. Okay, तो ये पूरा सीक्वेंस हो गया। और आप कहेंगे इसे बोलना कब है? अब you know ये Ho Opono Pono आप कभी भी बोल सकते हैं। कोई परिस्थिति अगर आपकी लाइफ में अभी अभी ऐसी हुई कि आपको बिल्कुल अच्छी नहीं लगी, बस साइड पे बैठ जाइए, दो मिनट के लिए आंख बंद कर लीजिए और ये प्रोसेस कर लीजिए। इस प्रोसेस को आप परिस्थितियों के लिए कर सकते हैं, परिस्थिति जो प्रेजेंट में हुई है या फिर पास्ट में हुई है, राइट? या फिर आप इसे इंसान के लिए कर सकते हैं। आपकी लाइफ में कुछ ऐसे लोग हैं कि जो बार-बार आपको परेशान करने की कोशिश करते हैं, या कहीं ना कहीं आपको लगता है कि उनके साथ छत्तीस का आंकड़ा है, या फिर कहीं ना कहीं, अ, उनके साथ आपकी बनती नहीं, राइट? तो उनके साथ भी आप ये कर सकते हैं। उसके बाद आप एनिमल्स, जानवर होते हैं, उनके लिए भी ये कर सकते हैं। आपने सुना होगा कि कुछ लोग कहते हैं, राइट, कि ये कुत्ता बाकी सब लोगों के साथ बहुत अच्छा है, लेकिन पता नहीं उस इंसान के साथ जब भी उन उसको देखते हैं तब भौंकना शुरू कर देता है, उनके पीछे भागना शुरू कर देता है, राइट? तो कुछ भी प्रॉब्लम हो सकते हैं, तो एनिमल्स के लिए भी आप कर सकते हैं और जगहों के लिए आप कर सकते हैं। कुछ लोगों के माइंड में होता है, राइट, जब भी वो इस जगह पर जाते हैं तब भी कहीं ना कहीं कुछ गलत होता ही है, तो उस जगह के लिए कीजिए Ho Opono Pono, तो डेफिनेटली आपके, आपको इफ़ेक्टिव लगेगा। डेफिनेटली आपको लगेगा कि जो शायद नेगेटिव एनर्जी शायद उस जगह के लिए आपने छोड़ी थी, तो वो आपने उसे वहाँ से हील कर दी, राइट? और, अ, ये जो पूरा सीक्वेंस है आप कभी भी कर सकते हैं। कभी भी अगर आपको बुरा लगता है, लेट्स से कहीं ना कहीं दुनिया में कहीं पर सुनामी आ गया और आपको बहुत बुरा लगा, अरे यार ऐसा क्यों हुआ, बस आंख बंद करके I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. धरती ने कुछ सुनामी क्रिएट किया, राइट? धरती ने कुदरती रूप से सुनामी क्रिएट किया। अब धरती कुदरती आफतें क्यों लाती है? ताकि इंसान ने जो भी इम्बैलेंस क्रिएट किया है, इंसान ने जो भी असंतुलन क्रिएट किया है, उसे संतुलित किया जा सके। इसीलिए कहीं ना कहीं भूकंप, सुनामी, you know, तूफान आना, ये सब होता है। तो जब ऐसी कोई नेचुरल कोई आफत आती है, उसे आप कैसे हील कर सकते हैं? धरती से कहिए, सपोज सुनामी आया है कहीं पर, I am sorry, कहीं ना कहीं मेरी वजह से वो सुनामी लाने की ज़रूरत पड़ी, उसकी वजह से I am sorry, please forgive me. कुछ ना कुछ मैंने ऐसा किया जिसकी वजह से धरती पर इम्बैलेंस हुआ है, उसके लिए मुझे माफ़ कीजिएगा। फिर थैंक यू. मान लीजिए कि धरती ने आपको माफ़ कर दिया, धरती डेफिनेटली माफ़ ही कर देती है। धरती से थैंक यू कहिए कि उन्होंने आपकी माफ़ी जो है वो स्वीकार कर ली, and I love you, because आपका अस्तित्व धरती ही तो सहन कर रही है, राइट? धरती ही आपका अस्तित्व संभाल रही है, तभी तो आप आज ज़िंदा है, राइट? आपको खाने के लिए, खाने पीने के लिए, पहनने ओढ़ने के लिए कपड़े दिए हैं, सब कुछ आपकी जो सारी ज़रूरतें होती हैं, भौतिक ज़रूरतें, धरती आपको लाकर दे रही है, राइट? तो उसकी वजह से उनको थैंक यू कहिए एंड ये पूरा सीक्वेंस ख़त्म करती है, राइट? सो आप ये नेचुरल नेचुरल कैलामिटीज़ है उसके लिए भी कर सकते। अब you know एक आपको एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टिप बताऊँ। अगर मेरा वीडियो इसके पहले का वीडियो है, इसके पिछले हफ्ते पब्लिश हुआ था EFT के ऊपर, कि जिसमें आप अपने अंदर से इमोशनल्स, नेगेटिव इमोशंस को कैसे क्लियर कर सकते हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो मैं ज़रूर उसे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक रख दूँगी ताकि आप उसे देख पाएँ। अ, लेकिन यस, अगर आपने वो देखा है तो आप उसको और इसको लिंक कर सकते हैं। अब you know this is according to me. अब you know ये मैंने कहीं पर सीखा नहीं है, लेकिन ये बहुत ही ब्यूटीफुली काम करेगा। कब काम करेगा EFT? अगर आप पहला वीडियो उसका देख लीजिए। और EFT का एक फाइनल पॉइंट होता है जब you know आप ऑलमोस्ट वन टू या वन उस लेवल पर आ जाते हैं, तब आप ये टैपिंग करने के टाइम पर, या फिर अगर आपको लगता है कि ज़ीरो आ गया है, पूरा सीक्वेंस ख़त्म हो जाए, ज़ीरो आ जाए, और उसके बाद फाइनल एक टैप कर दीजिए Ho Opono Pono को लेकर। I am sorry, please forgive me, thank you, I love you. Okay, तो ये जो पूरा सीक्वेंस है आ, आपको भी अंदर से हील कर देगा, प्लस आपकी अंदर से कहीं ना कोई एनर्जी बाहर अफेक्ट कर रही है तो वो भी एक तरह से हील हो जाएगी, राइट? सो या तो ये था आपके लिए Ho Opono Pono टेक्निक एंड आशा रखती हूँ आपको अच्छा लगा। अगर ये टेक्निक आपको अच्छी लगी है तो लाइक बटन ज़रूर क्लिक कीजिए। अगर आपको लगता है कि ये वीडियो किसी और की मदद कर पाएगा तो ज़रूर उस इंसान के साथ ये वीडियो शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में फिर से, तब तक के लिए keep following the path of your souls purpose because you are born for a reason. Thank you so much for watching. Bye bye.